असहमतियां मैत्री और सामाजिक एकात्मता को खंडित नहीं करती। बहुत से लोग ऐसे होते हैं जो असहमतियों के आधार पर नजदीकी रिश्तों तक को तक तोड़ देते हैं। भारतीय ज्ञान परंपरा में सत्संग विमर्श और आपसी विचार विनिमय किसी भी धारणा को मजबूत किया जाता है। सनातन में हजारों वर्ष पहले शास्त्रार्थ को मान्यता मिली है। पश्चिमी विद्वान वाल्टेयर ने असहमतियों को भलीभांति परिभाषित करते हुए असहमतियों का सम्मान करने का मार्ग दिखाया है। असहमति का परिणाम कभी भी आपसी द्वंद्व नहीं है। असहमतियों के साथ सह अस्तित्व बेहद प्रभावशाली आध्यात्मिक दार्शनिक बिंदु है। जहां जहां भी असहमतियों का सम्मान हुआ है, वहां वहां विकास भी तेजी से हुआ है। कई लोग असहमति को आधार बनाकर बेहद संवेदनशील हो जाते हैं। ऐसे लोग स्वयं कुंठित जाते हैं और अगर सामाजिक एवं वैश्विक स्तर पर उन्हें कोई स्टार मिला हो तो वे नकारात्मक वातावरण बनाने में कोई कोर कसर नहीं छोड़ते। मैं अक्सर एक वरिष्ठ विद्वान पत्रकार रवीश कुमार को सुनता हूँ, सोच नहीं लगता हूँ कि दुनिया में कुछ भी हो रहा होता है, रवीश जी की नज़र से देखने पर अच्छा कभी भी दिखाई नहीं देता। किसी ने सही कहा है कि जिस रंग का चश्मा आप पहनेगी इस रंग का वातावरण नजर आएगा। एक और नजरिया है जो यह बताता है कि आप गिलास के उसे आधे हिस्से को देख रहे हैं जिसमें हवा भरी हुई है। आधार से आधे भाग तक गिलास भले भरा हो, कुंठित व्यक्ति कभी भी उसे सकारात्मक दृष्टि से नहीं देख सकता है। कुंठित व्यक्ति अगर अपने विचार व्यक्त करता है तो उससे वर्ग संघर्ष तथा सामाजिक ढांचे में टूट फूट हो जाती है। वास्तव में असहमतियों का ऐसे संघर्ष से कोई लेना देना नहीं है। संघर्ष एक मानसिक उद्वेग है जो शारीरिक या बौद्धिक एवं मानसिक नकारात्मकता के कारण पनप सकती है। इससे उलट असहमतियां जो एक तात्कालिक या दीर्घकालिक हो सकती हैं, पर किसी संघर्ष का कारण नहीं बनती। स्वस्थ समाज में स्वस्थ मस्तिष्क के लोग अक्सर आपस में असहमत होने के बावजूद एकात्मता के साथ रहते हैं। ठीक उसी तरह जैसे कि शक्कर की बरनी छोटे या बड़े शक्कर के दाने होने से शक्कर की मूल प्रवृत्ति में कोई परिवर्तन नहीं होता। भारत विविधताओं भारत देश है। इन विविधताओं को इंद्रधनुष के रूप में संयोजित करके रखना नकारात्मक मानसिकता के लोगों के लिए कभी संभव नहीं हो सकता। मित्रों, कभी मेरी किसी भी मित्र के साथ असहमति होती है अथवा हो गई हो तो मुझ पर क्रोधित मत होना, क्योंकि मैं असहमति के आधार पर द्वंद्व के जन्म से सहमत नहीं रहता।
मेरे एक पूज्य वरिष्ठ अधिकारी हैं जो बेहद करुणा भाव से मुझे देखते हैं, उनसे कई मुद्दों पर वैचारिक असहमतियां हैं, परंतु उनका स्नेह मुझ पर सदा बरसता है। महात्मा गांधी, महात्मा गौतम बुद्ध, महावीर स्वामी, भगवान श्री राम जैसे महान व्यक्तियों द्वारा बताया गया मार्ग है। भारतीय जीवन दर्शन जीवंत दर्शन है। भारतीय जीवन दर्शन की शुचिता के लिए हर असहमति के प्रति सम्मान व्यक्त करने से हमारा जीवन सुदृढ़ एवं पवित्र हो जाता है। यही हर मुमुक्षु के लिए सनातनी संदेश है। जबकि महावीर स्वामी, गौतम बुद्ध, महर्षि जवाली और चारवाक के अपने दर्शन थे। जीवन दर्शन दो भागों में विभक्त हुआ, आस्तिक और नास्तिक, लेकिन समाज के लोगों ने सहमति असहमतियों के आधार पर नास्तिक और आस्तिक दर्शनों का अनुसरण किया। कभी आपस में बहुत बड़ा द्वंद्व पैदा नहीं हुआ। यह अलग बात है कि कालांतर में हर दर्शन की कई शाखाएं बनती गईं। विचारधारा के आधार पर भारत में सांप्रदायिक देंगे गले काटने की परंपरा प्राचीन भारत में स्थापित न हो सकी। वैसे इतिहासकार यह कोशिश अभी भी कर रहे हैं कि प्राचीन इतिहास में सांप्रदायिकता की परत चढ़ा दी जावे। इसी क्रम में वर्तमान दौर का दृश्य बेहद अजीब हो चुका है। समाज अब सहमति और असहमति के कारण कई भागों में विभक्त हैं। लगता है कि हम कबीले वाले युग की ओर लौटने लगे हैं। जाति, वर्ग, वर्ण, संप्रदाय, भाषा और क्षेत्र के आधार पर विभक्ति भारत अपने अपने हिस्से की प्राथमिकता और विशेष दर्जे को मांग रहा है। इस मांग के लिए जिम्मेदार ऐसे विद्वान जो समाज को एक तरह से वर्ग, वर्ण, जाति, संप्रदाय, भाषा और क्षेत्रीयता के आधार पर बांट रहे हैं। कुछ लोगों को दुनिया में खास तौर पर भारत में घटित हो रही कोई भी घटना पसंद नहीं है। आज ही रवीश कुमार पांडे जी का वक्तव्य सुनावे इस बात से दुखी नजर आ रहे थे कि 1 जुलाई 2024 से कुछ कानून बदल रहे हैं। वह कह रहे थे कि कानून में हिंदी भाषा की शब्दावली का प्रयोग किया है। भाई रवीश कुमार जी को मौका मिल गया। ठेठ हिंदी भाषी इलाके में जन्म लेने वाले श्रीमान रवीश कुमार पांडे जी अंग्रेजी की वकालत पर उतारू हो गए कि दक्षिण भारत की चर्चा कर रहे थे। उन्होंने यह नहीं सोचा कि दक्षिण भारत का भारतीय भारत के हर शहर में आपको मिल जाएगा। सर्वाइव करना है तो आपको परिवर्तन करना ही चाहिए। रवीश जी केरल की नर्स हिंदी भाषी क्षेत्र में सबसे ज्यादा सम्मान की दृष्टि से देखी जाती हैं। केरल या दक्षिण भारत से आए भारतीय नागरिकों ने हिंदी, मराठी, गुजराती, पंजाबी के राज्यों में आज़ादी के पूर्व से ही रोजगार कर रहे हैं।
कानून में अगर हिंदी शब्दावली का प्रयोग हो गया है तो उसे वह आसानी से इसलिए समझ लेंगे क्योंकि दक्षिण भारतीय भाषाएं अपेक्षाकृत अधिक संस्कृत निष्ठ हैं। नागफनी के पौधे से हम किस तरह से सेवंती के फूल प्राप्त कर सकते हैं? हमारा उद्देश्य यह है कि विचार विमर्श असहमतियों व्यक्त करते रहिए पर नागफनी के पौधे लगाना छोड़ दीजिए।